साथियों आप सभी देश को सिर्फ एक मेडल नहीं सिर्फ सेलिप्रेट करने का गर्व करने का अवसरी देते ऐसा नहीं है बल्कि एक भारत स्रेश्ट भारत की भावना को आप और ससक्त करते हैं आप खेल में ही नहीं बाकी सेक्टर में भी देश के युवाओं को बहतर करने के लिए प्रेरीद करते हैं आप सभी देश को एक संकल्प एक लक्ष के साथ जोडते हैं जो हमारी आजाधी की लड़ाई की भी बहुत बड़ी ताकत थी मात्मा गांधी नेताजी सुभाच्चन दे बोच मंगर पांडे तात्या टोपे लोकमाने तीलक साधार भगत्सी चंदर्चेक राजाप अस्पागुल्लाखा राम्पुथाद बिस्मल अंगिनित सेनाडी अंगिनित क्रांतिवीर जीन की धारा अलक्थी लेकिन लक्ष एक था रानी लश्मी बाई जलकारी बाई दुर्गा भावी रानी चन्नम्मा रानी गाइडिन लियो और वेलू नचियार जैसी अंगिनित विरंगनाओं ने हर रूजी को तोड़ते हुले आजादी की लड़ाए लड़ी बिर्शा मुन्डा हो अलूरी सिताराम राजू हो गोविन गुरू हो जैसे अनेक महान आजिवासे सेनानियों ने शिर्फ और सिरफ अपने होंसले अपने जज़बे से इतनी ताकतवर सेना से टक कर ली थी डॉक्टर राजेंदे प्रशाद, पंडित नहरू, सरदार प्रटेल, बबासाबा मेडकर, आचारी मिनोबा भावे, नानाजी देश्पोग, लालबादुर शास्त्री, शामा प्रसाद मुखर्ची जैसे अनेग विभूत्यों ने आजाज भारत के सपनों को पुरा करने के लिए जीवन खपा दिया, आजाजी के लड़ाई से लेकर आजाज भारत के नवनिर्मान में जिस तरह से पूरे भारत ने एक जूठ होकर प्रयास किया, उसी भावना से आप भी मदान में उतरते है आप सभी का राज, जीला, गाउं, भाशा बले कोई भी हो, लेकिन आप भारत के मान, अभिबान के लिए, देश की प्रतिष्ठा के लिए अपना सर्वस्टेश प्रदर्संट करते हैं आपकी भी प्रिणा शक्ती तरंगा है, और तरंगे की ताकत क्या होती है, यह हमने कुछ समय पहले युक्रेन में देखा है तिरंगा युद्धक शेत्र से भार निकलने में भारतियों का ही नहीं, बलकि दूसरे देशों को लोगों को लिए भी सुरक्षा कवज बन गया था